Hello everyone, good morning to all of you. आज हमने नेक्स्ट VERTEBRATES करने हैं। जैसे मैंने आपको करवा दिए थे नॉन कॉर्डेट्स या इनवर्टिब्रेट्स हमारे कंप्लीट हो गए। अब हमने, मैंने कल आपको एक ओवरव्यू बताया था, ग्राफिकल ओवरव्यू हमने किया था VERTEBRATES का, ठीक है, जिसमें मैंने ए क्रेनिएटा और क्रेनिएटिया, ग्नेथोस्टोमेटा वगैरह सारे बताए थे। उनकी डिटेल हम बाद में करेंगे, पहले हम VERTEBRATES के कुछ एक gernal features कर लेते हैं, ठीक है। तो जो हमारे पास VERTEBRATES हैं, VERTEBRATES हम, अ, नॉन कॉर्डेट्स या इनवर्टिब्रेट से मॉडिफाइड फॉर्म्स लेते हैं, ठीक है। इनवर्टिब्रेट के कंपैरिजन में ये ज़्यादा कम्प्लेक्स हैं, ज़्यादा एडवांस्ड नेचर के होते हैं, ठीक है। अब जो ये हमारे पास वर्टिब्रेट है, ये जो टर्म है वर्टिब्रेटा या वर्टिब्रेट, ये डिराइव हुआ एक लैटिन वर्ड से, ठीक है। किस, किससे डिराइव हुआ है? लैटिन वर्ड। लैटिन वर्ड क्या था हमारे पास? वर्टिब्रेटस, जिसका मतलब क्या है? जॉइंट ऑफ द स्पाइन, कि स्पाइन में जॉइंट्स हैं, या फिर उसको हम बोल सकते हैं बोन्स और सेगमेंट्स, ठीक है। अब ये वर्ड कैसे डिराइव हुआ? देखो, जब, अ, कॉर्डेट्स बने थे, नॉन कॉर्डेट्स से कॉर्डेट्स बने थे, उनकी बॉडी के डोर्सल साइड पे एक नोटोकॉर्ड प्रेजेंट थी, जो क्या थी हमारे पास, इस तरह से सॉलिड नोटोकॉर्ड प्रेजेंट थी, ठीक है। जब यही नोटोकॉर्ड इसमें मॉडिफिकेशंस आई, नोटोकॉर्ड छोटे-छोटे सेगमेंट्स में डिवाइड हो गई, तो इस नोटोकॉर्ड को हमने क्या बोला? वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है। तो इस वर्टिब्रल कॉलम के बेसिस पे नाम पड़ गया VERTEBRATES, ठीक है। किसके बेसिस पे? इन सेगमेंट्स, ये तो सेगमेंट्स दिख रहे हैं ना, हमारी जो बैकबोन में सेगमेंट्स होते हैं, इसके बेसिस पे नाम पड़ गया हमारे पास क्या? VERTEBRATES, ठीक है। और अगर बात करें हम इनके gernal features या जर्नल करेक्टर की, तो ये बहुत ग्रेट वेरिएशन शो करते हैं। देखो ये जो, अ, VERTEBRATES हैं, ये हम अप्रोक्सीमेटली फिशेस से स्टार्ट करते हैं और मैमल्स तक रन करते हैं, ठीक है। ये मैंने कल ग्राफ में आपको बताया था, फिशेस से स्टार्ट होते हैं, मैमल्स तक रन करते हैं। और देखो फिश कहाँ पे रहती है? पानी में रहती है, ठीक है। उसी तरह अगर आगे हम चलते जाएं, कुछ एक पानी में रहते हैं, कुछ एक लैंड पे रहने वाले, अ, ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ एक हवा एरियल में रहते हैं, आर्बोरियल नेचर होता है जो पेड़ पौधों पे, जैसे मंकी वगैरह, ठीक है। तो मतलब ग्रेट वेरिएशन है इनके हैबिट एंड हैबिटेट में, क्योंकि इन, अ, इंडिविजुअल्स में ही VERTEBRATES की ग्रेट वेरिएशन है, उसी के बेसिस पे इनके हैबिट एंड हैबिटेट की भी बहुत ज़्यादा वेरिएशन है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बहुत कॉमन फीचर पहले भी किया है, organ system level of organisation है। जर्म लेयर की बात करें, ट्रिप्लोब्लास्टिक है। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या हो गया कि इनमें एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म तीनों प्रेजेंट हो। सिमेट्री की बात करें तो बाइलेटरल सिमेट्री इनमें देखने को मिलती है। वर्टिब्रल कॉलम जो है, अभी जो मैंने पहले बताया, नोटोकॉर्ड जो है मॉडिफाई होके सेगमेंटेड वर्टिब्रल कॉलम बनाती है, ठीक है, सेगमेंटेड वर्टिब्रल कॉलम। उसके बाद अगर हम बात करें नर्व कॉर्ड की, ठीक है, जो कल मैंने आपको कॉर्डेट फीचर बताए थे, इस तरह से ये हमने एक डायग्राम मैंने बनाई हुई थी।
यहाँ थी हमारे पास नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड। जो नर्व कॉर्ड है VERTEBRATES में ये मॉडिफाई होके ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड बनाती है। ये जो ब्रेन है हमारे हेड वाले पोर्शन में होता है, ये जो स्पाइनल कॉर्ड है हमारी बैकबोन के अंदर होती है, ठीक है। तो जो नर्व कॉर्ड थी मॉडिफाई होके ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बनाएगी और इसी की वजह से हमारी बॉडी की सेंसिटिविटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है pharyngeal gill slits. Pharyngeal gill slits भी मैंने कल बताए थे। फेरिंग्स वाले रीजन में गिल स्लिट्स मतलब गिल्स की ओपनिंग प्रेजेंट होती हैं और यहाँ मैंने क्या लिखा है कि VERTEBRATES में बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन शो करते हैं। अब ये मॉडिफिकेशन किस तरह से शो करते हैं, देखो कुछ एक फिशेज हैं जिसमें गिल स्लिट्स बिल्कुल ओपन होते हैं, मतलब किसी भी पर्टिकुलर स्किन से कवर नहीं होते, लेकिन कुछ एक फिशेज हैं जिनमें गिल की ओपनिंग को कवर किया जाता है। ये आपको मैं क्लियर कराऊँगी जब हम फिशेज के करेक्टर करेंगे, ठीक है। फिशेज के करेक्टर के टाइम ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा किसमें ये जो गिल्स हैं ओपन रहते हैं, किसमें किसमें कवर्ड रहते हैं। इसीलिए मैंने क्या लिखा है, ग्रेट मॉडिफिकेशन शो करते हैं, ठीक है। देन उसके बाद डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें, वो हमारे पास कंप्लीट होता है। कंप्लीट का मतलब माउथ से स्टार्ट हो रहा है, एनस तक रन कर रहा है, इस तरह से इसको हम क्या बोलेंगे, complete digestive system. Excretory system की बात करें तो किडनीज प्रेजेंट होती हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है वो in the form of kidneys है। और अगर बात करें एक्सक्रीटरी मैटर की तो अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड हो सकता है। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है बिल्कुल क्लोज्ड है। क्लोज का मतलब एक हार्ट प्रेजेंट है, इससे ब्लड वेसल्स अराइज हो रही हैं, ब्लड हार्ट से ब्लड वेसल्स में और ब्लड वेसल से हार्ट में मूव करता है, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट हम बात करें रेस्पिरेशन की। रेस्पिरेशन के लिए गिल्स भी हैं, लंग्स भी हैं, अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में गिल्स और लंग्स प्रेजेंट होते हैं फॉर रेस्पिरेशन। और जो अब नया है ये आपने नहीं पढ़ा होगा, इम्यून सिस्टम। देखो VERTEBRATES में ना इम्यून सिस्टम डेवलप हो जाता है। इम्यून सिस्टम का मतलब नेचुरली बॉडी में डिफेंस मैकेनिज्म रन करता है। डिफेंस जैसे देखो हमारी कंट्री को ना सोल्जर्स प्रोटेक्ट करके रखते हैं, ठीक है, पूरी कंट्री को सोल्जर्स ने प्रोटेक्ट करा होता है। उसी तरह हमारी बॉडी में इम्यून सिस्टम होता है, ठीक है, जो हमारी बॉडी को पैथोजेंस, कोई भी वायरस, बैक्टीरिया या कोई भी फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी में एंटर करता है तो उसको उस पर अटैक करते हैं, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। पर्टिकुलरली डब्ल्यू बी सीज, हमारे जो W B Cs white blood cells होते हैं वो एक्ट करते हैं एज अ डिफेंस मैकेनिज्म, ठीक है। देन उसके बाद एंडोक्राइन सिस्टम, मतलब हमारी बॉडी में कुछ एक ऐसे ऑर्गन्स, एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं जो कंटिन्यूसली कुछ ना कुछ सिक्रीट करते रहते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, हार्मोन्स। और हार्मोन्स क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स। एक पर्टिकुलर ऑर्गन से सिक्रीट होते हैं, दूसरी जाके जगह जाके एक्ट करते हैं। बहुत सारे हमारे पास एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स भी हैं, एंडोक्राइन ग्लैंड्स भी हैं। ये हमारे पास एक अलग से यूनिट है, उसमें डिटेल कराएँगे, ठीक है। अभी सिर्फ इतना याद रखो, एंडोक्राइन सिस्टम जो है VERTEBRATES में डेवलप हो जाता है। देन उसके बाद अगर हम बात करें रिप्रोडक्शन की तो मोस्टली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलती है और कपुलेटरी ऑर्गन्स भी वेल डेवलप्ड हैं, ठीक है। कपुलेटरी ऑर्गन्स मेल और फीमेल में वेल डेवलप्ड हैं, जिसकी वजह से फर्टिलाइजेशन क्या होती है, इंटरनल, ठीक है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है। और डेवलपमेंट जो है डायरेक्ट होती है। कुछ एक, एक दो केसेस हैं फिशेज में जिनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, या फिर फ्रॉग एम्फीबियन में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है, बाकी मोस्टली जो है वो डायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलती है। डायरेक्ट डेवलपमेंट का आपको पता है ना, मतलब उसमें लार्वल फॉर्म्स इन्वॉल्व नहीं होती। ठीक है, ये थे हमारे पास कुछ एक gernal feature VERTEBRATES के। इसके बाद फर्दर इसकी हमने क्लासिफिकेशन करनी है और उन क्लासेस के अलग अलग से करेक्टर करने हैं।